hello friends welcome back to our YouTube channel youth academy दोस्तो आपका मेरे YouTube channel में स्वागत है दोस्तो आज हमें study करने वाले is standard seven Hindi lesson number eight जीवन नहीं मरा करता है दोस्तो इस poem को लिखा है गोपाल दास सक्सेना नीरत जी ने और इनके बारे में हम जानेंगे और दोस्तो आपसे request है कि आप मेरे चैनल पे नए हैं तो please चैनल को subscribe जरूर कर लें क्योंकि मैं इसी तरह की educational and informative वीडियो अप्लोड करते रहता हूं दोस्तो जन्म इनका 4 जन्वरी 1924 पूरावली इटावा उत्तर प्रदेश में हुआ इनकी रचनाये हैं बादर बरस गयो नीरच रचनावली नीरच की गीतिकाएं दर्द दिया है ऐसे कई सारे इनके क्या हैं रचनाये हैं कई सारी किताब इन्होंने लिखी है दोस्तो अब इनके परिचे जानते हैं पद्म भूशन गुपालदास सकसेना जी कवी सम्मिलनों के मंचों पर का विवाचक एवं विख्यात कितकार हैं दोस्तो जी ये गुपालदास सकसेना जी हैं यह पद्म भीवूशन से पुरुसकारित हैं और यह कवी सम्मिलनों में म प्रसिद्ध गीतकार हैं गाना भी लिखते हैं और गाते हैं ठीकें दोस्तों इस पोएम में क्या दिया यह हम समझेंगे प्रसुत कविता में कवी ने विविन्द उधारनों के मादन से जीवन की समस्याओ और उसकी सास्वतता की और संकेत किया है मतलब कवी ने कई सारे एक्जामपल दे करके जीवन को जीवन में आने वाली तकलीफों को हमें बहुती सरलता से लेना चाहिए ऐसा उधारन दिया है तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों कवी दाड़ी हैं देखिए यहां पर कवीता में क्या है चिपचिप अश्रु बहाने वालो मोती व्यर्थ लुटाने वालो कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है माला बिखर गई तो क्या है खुदी हल हो गई समस्या आसू गर निलाम हुए तो समझो पूरी हुई समस्या रुटे दिन मनाने वालो फटी कमिज सिलाने वालो कुछ दीपो के बुझ जाने से आंगन नहीं मरा करता है खोता कुछ भी नहीं यहाँ पर केवल जिल्द बदलती पोथी जैसे रात उतार चांदनी पहने सुबा धूब की धोती वस्त्र बदल कर आने वालो चाल बदर कर जाने वालो चंद खिलोनों के खोने से बचपन मरा नहीं करता है कितनी बार गगरिया फूटी सिकन पर आई पन घट पर कितनी बार किस्तिया डूबी चहल पहल वो भी है तट पर तम की उमर बढ़ाने वालो लो की आयू घटाने वालो लाक करे पतजर कोशिज पर उपवन नहीं मरा करता है लूट लिया माली ने उपण, लूटी न लेकिन गंद फूल की, तूफानों तक ने छेडा पर खिड़की बंद नहीं हुई धूल की नफरत गले लगाने वालो, सब पर धूल उडाने वालो, कुछ मुकडों की नाराजी से दरपण नहीं मरा करता है तो दोसों, यह तरह का यह पोयम था और दोसों, हम इसमें कुछ सब्दार्थ हैं, सब्द वाटिका, इसे भी समझते हैं निलाम होना मतलब बिक जाना जिल्द मतलब पुस्तक का बाहिय आवरंड जिल्द बदलना जिल्द मतलब बाहरी जो कवर होता है उसको बदलने को करते हैं जिल्द बदलना शिकन सिलवट चिंता शिकन मिनस सिलवट यहां चिंता करना पन्घत की मतलब होता है हो स्थान जहां लोग पानि भरने आते हैं पनघट पे तो पनघट क्या होता है जहां पर समुद्र नदी किनारा जहां पर पानी भरने आते हैं पनघट क्याते हैं और कुछ मुहाओ रहे हैं वह भी हम समझते हैं गले लगाना गले लगाना मतलब क्या होता है प्यार से मिलना गले हम लगाते हैं किस्ती किस्ती का मतलब तम क्या होता है अंधकार तम मतलब अंधकार पत्त जर्णे की रितु जब एक मोसम अशला होता है जब पत्ते जर्णने लगते तुट के नीचे गिरने लगते हैं और फिर से नहीं पत्त आते इसमें मुखडा मिंस चहरा तो दोस्तों इस तरह ये इसके कुछ सब्दवाटिक थी ठीक है सब्द गार्टिका में यह हम समझें अब हम इसके पोयम को एकदम समझ के लेते हैं क्या इसमें हमें समझाने के कोशिश की गई है चिप चिप असुरु बहाने वालो मोती वर्थ लुटाने वालो कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है मतलब कवी कहतेगी अपने दुख को चुप चुप के आसु बहाने से अच्छा है वर्थ में मोती लुटाने से अच्छा है क्यों हमारे जो आसु है वो मोती के समान है और उसको लुटाने से अच्छा है और कुछ सपनों के तूट जाने से हम रोने लगते हैं और निराश हो जते हैं तो कभी कहते हैं कि चुप-चुप के असुरु भाने वालो मोति व्यर्थ लुटाने वालो कुछ सपनों के टूट जाने से जीवन मरा नहीं करता है जीवन मरा नहीं करता है तो माला बिखर गई तो क्या है खुद ही हल हो गई समस्या आसु गर निलाम हुए तो समझो पूरी हुई समस्या देखो कहते हैं कि माला बिखर गई तो क्या है अगर तूट के बिखर गई तो क्या है अगर आसु गर निलाम हुए तो क्या हुआ जो आसु है वो बह गई तो क्या हुआ समझो पूरी हुई समस क्योंकि ऐसे ही हम अगर किसी चीजों के लिए आसु बहाएंगे तो हम और बहा के कोई मतलम नहीं ठीक है आसु बहाने से अच्छा है उस चीज को भुल जाना ठीक हम जगर भुल जाएंगे तो क्या होगा हमें हमारी जो समस्या है उद्दूर हो सकती है नहीं तो वही बार-ब रुठे दिवस मनाने वालो फटिक कमिच सिलाने वालो कुछ दीपों के बुझ जाने से आंगन नहीं मरा करता है कभी कहते हैं कि जो रुठे दिवस जो हमारे जो दिन है खराब दिन को मानाने वालो हमेशा हम कहते हैं कि मेरा जीवन खराब है अपने आप कोस्ते हैं और हमेशा अपने आप कोस्ते हैं कि महीं क्यूं गरीब हूँ और मुझे इतना तकलित क्यूं है ठीक है तो दोस्तों कहते हैं कि फटी कमीज सिलाने वालो उसी दुख पे रोना हमेशा अच्छी बात नहीं हो मरा करता है क्या अगर कुछ दिए बुझ जाएंगे तो क्या अंगण मर जाएगा, अन्धेरा हो जाएगा, नाढ़भर अंगण में? नहीं, नया दीब आएगा, नया सवेरा लाएगा, ठीक है, कोटा कुछ भी नहीं आपर, दोस्तों इस संसार में एस दुनिया में कुछ भी कोटा नहीं है केवल जिद बदलती जील्द बदलती पोथी पोथी का मतलता है किताब किताब के ऊपर दो यह चिधा味ी होती है अब हम लगाते हैं किसी बबस्ति है नया किताब हम नयात चाला देते हैं फिर फिर वैसे ही चीज़े खराब होगे थेली थेली प्लास्टिक निकाल कर तो फिर से लागा जाएंगे तो फिर से कितार नहीं हो जाती है इस इतर करते हैं कि हमारा जो सरीर है वो भी एक झिली की तरह है वह हमें सब पोथी बदलती रहती है और अब उसके उपर कवर बदलते र रात उतार चांदनी जैसे रात उतार चांदनी पहने सुबह धूप की दोती आपको पता है ना कि जैसे रात में चांदनी पूरे प्रित्वी पर कैसे अपना रोशनी बिखरती है और जैसे ही सुबह होता है सूरज अपनी रोशनी से उसको सवेरा कर देता है तो यह बदला कर आने वालो चाल बदल कर जाने वालू चणधोरों के खुने से बचपन नहीं मरा करता है कहते है कि कुछ खिलो दिख्टार घ्वर ले से ऽिएखा अमीर हैं वस्त रूखाली चाल बदल कर जाने वालों नहीं होता है ठीक है उसकी मानसिक्ता उसके सोच में अमीर यानी चीए कपड़ों से कोई अमीर बनता नहीं है ठीक है नेक्स्ट इसमें पॉयम है दोसो कितनी बार गगरिया फुटी सिकन आई पनगट पर कितनी बार किस्टियां डूबी चहल पहल वह है तडपर आपको मैं कभी एक चाथ कि कई बार जो पनगट होता है पनगट मतलब जहां पर लोग पानी भर जाते हैं इंदी किनारे वहां पर बना छोड़ देंगे नहीं कितनी बार गरिया फूटी शिकन पर आई पनघट पर पनघट पर कभी कमी आई नहीं लोगों की गर्दी वैसे एकदम भरा रता है पानी भरने के लिक कितना भी फूट जा चलेगा लेकिन घाई गर्दी वैसे ही रगिरती है कितनी बार किस्तिया भी समंदर में कई बार किस्तिया जो किस्तिया होती है मतलब जो नाव है डूब जाती है तरह मतलब क् convention क्यों भी। है नहीं वह नाव चलाना मन करता नहीं है वहां बार-बार फिर से प्रत्न करता है और उसी तरह चहल पल रती है तटपर तम की उमर बढ़ाने वालो लोग की आयू घटाने वालो लाग करे कभी कोशिस करो पतज़र कभी आने से करने पर उपवन कभी मरता नहीं है वो फिर से अपना एक समय आएगा और वो अपना रूप ऐसे ही भीखेरेगा और चारों तरफ हर्याली फिर से फैला देगा ठीक है लूट लिया माली ने उपवन लूटी न लेकिन गंध फूल की तुफाणों तक ने छेडा पर खिड़की बंद नहीं हुई धूल की दोस्वो इस पोई में कभी ने क्या खाया कि लूट लिया माली ने उपन माली ने पूरा उपन लूट लिया लूटी न लेकिन गंद फूल की क्या जो माली होता है जो फूल का समालता है पूरा बगीचे का फूल तोड लिया लेकिन क्या वो फूल के गंद को चूरा सकता है नहीं चूरा सकता वो उसके गंद को नहीं ले स छेड़ा पर खिड़की बंद नहीं हुई धूल की तुफानों तक ने छेड़ा पर तुफानों ने भी क्या किया छेड़ा लेकिन खिड़की बंद नहीं हुई धूल की कितना भी हम खिड़की बंद कर दें तुफान आए कि हमारे घरों में धूल ना आए तो क्या हम रोक सकत वालो सपर्धूल उडाने वालो कहते हैं कि नफरत को गले लगाने वालो सपर्धूल उडाने वालो कुछ मुखडों की नाराज से दरपन नहीं मरा करता है कि कुछ लोगों के नाराज होन जाने से क्या धरपन जो है जो सिसा होता है तो ऐसा नहीं होता है तो कुछ मुखडों की नाराजी से दरपन नहीं मरा करता है तो दोस्तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और दोस्तो आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि मैं इसे तरह की educational and informative वीडियो अप्लोड करते हैं रहता हूं सो मिलते हैं दोस्तो नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टेक केर and गुडबाई